हे गाईज मैं हूँ मैं शापदेगर से स्टेक बना हूँ और एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो आज इस वीडियो में बात करेंगे पोको एफटू के बारे में पोको एफटू जोकी दो साल से सिर्फ सुर्खियों में बना हुआ है मतलब 2019 निकल गया 2020 निकल गया लेकिन पोको एफटू की दूर दूर तक कोई भी खबर नहीं है और जब पोको एफटू को एफटू को लेकर एक्सपेक्टेशन करना चोड़ दिया है तो पोको एफटू फिर से सुर्खियों में आ गया है और Poco F2 को लेकर कुछ इंट्रेस्टिंग से स्पैक्स और लीक सामने निकल करा हैं जिनको लेकर आगे इस वीडियो में डीटेल में बात करेंगे लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं वीडियो का डिस्क्लाइमर आपको पहले ही दे साथ ही साथ अपने जितने भी एच्वमेंट थे और अपने जितने भी माइलिस्टोंस थे बेसिकली उनके बारे में इन्फोर्मेशन थी लेकिन इस वीडियो को पोस्ट करने का परपच कुछ और ही था जो लास्ट के 10-12 सेकिंड में आपको पता चल जाएगा तो 2021 में पोक पोको एफटू जी हाँ पोको एफटू ऑफिशल इंडिया में लॉंच होगा ये चीज ऑफिशल कंफर्म हो चुकी है और इस टीजर वीडियो को डालने का में परपस यही था क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपने देखा हो तो पोको एफटू को जो है उससे अलग से हा पोको एफटू को लेकर कुछ लीक सामने निकल कर आएं जहां आप देख सकते हैं डिवाइस का मोडल नंबर के नाई ने और एक कोड नेम दिया गया है कोरबेट जो इससे पहले काफी सारे सर्टिफिकेशन में पहले भी पोको के डिवाइस में देखा गया है अब इन इस के अकोडिंग बात करें तो पोको एफटू में आपको इस बार एक सूपर एमलेट डिस्पले देखने को मिलेगा जो आएगा 120 एट्स के रिफ्रेश रेट के साथ में पीछे की तरफ आपको कोड कैमरा का सेटप देखने को मिलेगा कितने मेगा पिक्सल के सेंसर होंगे यह यहाँ पर अभी तक कन्फर्म नहीं हुए 4,250 mh की बैटरी देखने को मिलेगी NFC का सपोर्ट होगा लेकिन वो गलोबल वेरियंट में होगा Indian वेरियंट में नहीं होगा और सबसे बड़ी बात आती है प्रोसेसर को लेगर तो यहाँ पर आपको Qualcomm Snapdragon 732 का चिपसट देखने क मिलेगा जो कि एक mid-range चिपसट है तो ऐसे कुछ specs अभी तक कि हम बताए जा रहे हैं बट जैसे कि यह unofficial specs है तो जरूरी नहीं है कि यही specs आपको देखने को मिलेंगे तो अगर इन specs के साथ में POCO F2 को launch कर भी दें तो आपको बागी सारे specifications wise तो upgrade देखने को मिल जाएंगे Qualcomm Snapdragon 855 या फिर 855 Plus दे तो फिर यहां पर थोड़ी बात बनेगी क्योंकि 2019 और 2020 की बात करें तो 855 और 855 Plus थोड़ी से expensive होते थे जिने mid-range segment में देना possible नहीं था लेकिन अभी यह chipset काफी पूराने हो चुके हैं और अभी कि अगर आप बात करो तो Realme X3 same chipset के साथ मैं आपको ग्रीज से 25,000 रुपे के price budget में देखने को मिल जाता है तो अगर Realme दे सकता है तो Poco क्यों नहीं दे सकता तो मेरे recording तो Poco को यहां पर प्रोसेसर में definitely एक upgrade देना चाहिए क्योंकि Poco F1 के साथ में इन्होंने सबसे पहले high expectation user के साथ में set कर दी अब अगर उससे कम देंगे तो definitely users को पसंद नहीं आएगा और हो सकता है इसकी वज़े से device को market में इतना fame ना मिले जो Poco F1 को मिला था बट एक चीज़ confirm है कि Poco F2 आपको for sure इंडिया में देखने को मिलेगा 2021 के first आप में मिल जाए या फिर second आफ में बट मिलेगा जरूर अब सवाले आता है कि Poco F2 में आप कर पता चलेगे Poco F2 में आपको actual में क्या specifications देखने को मिलेगे तो Poco F2 को लेकर मैं भी काफी excited हूँ बट chipset को लेकर मुझे थोड़ा सा जीब लगा वेट करते हैं कुछ official confirmation का ताकि जो चीज हैं वो अच्छे से clear हो जाएगी बागी आप मुझे नीचे comment section में बताओ कि क्या आप Poco F2 को लेकर अभी भी excited है और आपके according Poco F2 में क्या specifications Poco को offer करने चीए जरूर से बताना है नीचे comment section में फिलाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही अगर Poco F2 को लेकर और कोई बी information या leaks आती हो तो definitely आपको चैनल पर देखने को मिल जाएगी वीडियो अगर पसंद पाइज निक्स वीडियो